नमस्कार दर्शकों मार्केट टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है आज के बाद अब दो तीन दिन मंडी बंद रहेगी क्योंकि चुनाव भी है और शनीवार रही भी है तो हमारे जो व्यापर ही है मुगल जी कहना है कि पास दिन मंडी बंद रहेगी आज मंडी शुरू रहा क्या बजा रहा है और आगे कि क्या आपका बहुत दो स्वागत है किस तरह की तेजी है प्याज में क्या है एक तो बॉर्डर खुलने से पाथ कुरांतों में माल जाने का था पर तेजी तो आगे थी 26-28 भी हो गया था प्याज और कारण क्या वाग उनको पर 40% डूटी लगा दी जूटी लगाने से वापस से कुछ परता नहीं आती है रेट में तो वापस से बिरिग लग गया पर उनको खोलना पड़ेगा चुनावी माहों ले और आगे उनको खोल के और उसको करेक्शन करना पड़ेगा और किसानों को अच्छा दाम मिलेगा और वो लगे तो बजार बढ़ेंगे तो बजार बढ़ेंगे तो पचाइब अच्छा उच्छा ले एक रुप्य आठाना के बजाए तो पांच रुप्य छेरे मामोली बात तुडिये गया और अभी बीच में 28 रुप होगे थी प्याच तो कुछ डूटी के कारण वापस से रेड अभी पांसा दिन पहले ही तो यह तो और रहे है तो आभी अभी कम वह पेले से कम होगे ना पतो डूटी रगगए इसके कारण हो रहा ना जिए तो क्या बथी चालीच परसेन्ट बंदmpfen से सबस्क्राइब करना जो प्याज का जो इनका जो रेट है वह जो भाव है उनके लागत में नहीं बैठ रहा है तो यह जो प्याज है आज मंसुर के अंदर बता रहे हैं कि 5,000 कटे और कोई आवाक हैं मंसुर के अंदर और सबसे बड़ी बात यह है कि 5-6 रुपर तक का उच्छा ले व्यापाई जो मुकेश जी थे इनका कहना है कि 7-8 दिन पिले करीब 28 रुपर तक प्याज गया था लेक 50-60 रुपर तक जा सकता है मार्केट टाइमस के लिए मंसुर से मैं दिपक शर्मा